आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है Siddhant Agnihotri, Study Glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो अलीगढ़ में एक रैली हो रही थी, वहां पे PM Modi ने कुछ कंट्रोवर्शियल कह दिया। अब इस पर काफी ज्यादा कंट्रोवर्सी हो गई है। तो इंडियन एक्सप्रेस का एक अच्छा आर्टिकल था डिकोड पॉलिटिक्स, हम बात करेंगे। तो पहले तो मैं बोल बताना चाहता हूं कि PM Modi ने बोला क्या। ठीक है, आपको पता है अभी इलेक्शन का माहौल चल रहा है, elections are on the way, voting शुरू हो चुकी है, वोट जरूर दे भाई। मुझे लगता है कि सरकार को ऐसा प्रावधान करना चाहिए कि ये जो है ना, मतलब आप देखते हैं 62% वोटिंग हुई है, इसका मेन रीजन पता है क्या है? मेन रीजन ये कि जब जैसे बहुत सारे लोग बाहर काम करते हैं, जैसे बहुत सारे IT industry के लोग बैंगलोर में काम करते हैं। अब मान लीजिए कि कोई लखनऊ का है और वो बैंगलोर में है, तो सिर्फ वोटिंग के लिए वो नहीं आता बैंगलोर, बैंगलोर से लखनऊ, यार खर्चा होता है। तो अगर सरकार कुछ ऐसा प्रावधान कर दे कि जब वोटिंग हो रही है तो वहां पे भी वोटिंग हो, ठीक है, तो बहुत सही हो जाएगा। तो आप देखेंगे कि आंकड़ा 80 से 90% तक जा सकता है, क्योंकि भारत के लोग वोट करते हैं, ठीक है। तो ये एक बहुत बड़ा रीजन है। खैर, इस पे हम डिस्कस कर सकते हैं, डिबेट हो सकती है और कुछ अच्छा निष्कर्ष निकल सकता है, बट फिलहाल हम अपने टॉपिक पे वापस आते हैं। अच्छा, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट, सबसे पहले तो crime affairs, description comment box में लिंक दिया हुआ है। अभी कोर्सेज हमारे वेबसाइट पे ही लिस्ट होंगे, बहुत सारे बच्चे मैसेज कर रहे हैं, तो बस 2 दिन और रुक जाइए। मोस्ट प्रोबेबली थर्सडे को हम बताएंगे कि आप वेबसाइट से कैसे कोर्सेज ले सकते हो, ठीक है ना। तो डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में लिंक है। क्राइम अफेयर्स मैंने अभी परसों बहुत शानदार स्टोरी जो है उस पर डाली, हर 2 दिन में मैं उस पर लेक्चर डाल रहा हूं। तो यहां PM Modi ने देखिए रैली कर रहे हैं तो छींटाकशी चलती रहती है। इस बार मजा नहीं आ रहा है। पिछले, पिछली बार जब लोकसभा के इलेक्शन हुए तो बहुत ज्यादा, बहुत एग्रेसिव था, लेकिन इस बार लग रहा बस हो ही रहे हैं इलेक्शन, ठीक है। ना ही PM Modi के बहुत ज्यादा इंटरव्यू दिख रहे हैं, ना ही राहुल गांधी के बहुत ज्यादा, ना इंडियन अलायंस के। अब इंडिया अलायंस के जो मेन इंटरव्यू वाले थे अरविंद केजरीवाल, वो तो जेल में है, ठीक है। और विपक्षी आरोप भी लगा रही कि अरविंद केजरीवाल को रोकने के लिए ही उनको जेल में डाला गया है। तो फिलहाल PM Modi ने क्या बोला है? PM Modi ने कहा है, आपको पता है कि बीजेपी और Congress ने अपना अपना मैनिफेस्टो रिलीज किया है। मुझे एक प्रॉब्लम है दोनों ही मैनिफेस्टो से। Congress और बीजेपी जो मैनिफेस्टो में लिखा है उसमें खाली लिख दिया है, क्योंकि मैनिफेस्टो में जो आप लिखते हो ना वो पत्थर की लकीर है। लोग पूछेंगे कि ये क्यों नहीं किया इसका, तुमने मतलब ये बताओ, अगर तुमने इसमें लिखा है, अब 5 साल तुम्हारे पूरे हो गए तो कहां है ये, तो वादे पूछे जाते हैं, और अगर नहीं पूरा करोगे तो खेल खत्म, अगली बार पावर में नहीं आओगे। तो अब यहां पे लिख तो दिया है, लेकिन उसको पूरा कैसे करेंगे इसका कुछ नहीं, नथिंग is there. तो ये एक बहुत बड़ी दिक्कत है, क्योंकि अगर वो ये भी लिख देंगे तो वो अकाउंटेबल है। मुझे लगता है कि ठीक है, मास्टर स्ट्रैटेजी होती है, बट जनता के लिए कहीं ना कहीं आपको नहीं लगता धोखा है ये? आपको बताइए ना कि आप अगर रोजगार लाओगे तो कैसे लाओगे। जैसे बीजेपी ने एक बहुत बढ़िया बात लिखी अपने मैनिफेस्टो में इंफ्रास्ट्रक्चर को, बट वो कैसे होगा, ठीक है ना। एनीवे, तो यहां पे PM Modi ने यह बोला है कि अगर Congress पावर में आ जाती है तो आपकी वेल्थ को रीडिस्ट्रीब्यूट कर देगी, क्योंकि ये वेल्थ रीडिस्ट्रीब्यूशन Congress के मैनिफेस्टो में लिखा। अभी मैं बताऊंगा एक एक चीज इंडियन एक्सप्रेस में जो बहुत अच्छा आर्टिकल छपा है। तो अब यहां पे एग्जैक्ट वर्ड्स की बात करें कि आपका Mangalsutra भी आपके पास नहीं होगा, आपके you know it will be it will not be safe. मतलब आप समझ सकते हो ना कि Mangalsutra भी उन लोगों को दे दिया जाएगा जिनके ज्यादा बच्चे हैं, क्योंकि मनमोहन सिंह ने बोला था कि जो देश का पहला हक है, रिसोर्सेज का पहला, सबसे पहले वो कौन है? मुस्लिम्स। ये PM Modi ने बोला। अब उसके बाद इन्होंने नाम तो नहीं लिया, बट हर किसी को पता है और ये काफी न्यूज चल भी रही है कि इशारा मुस्लिमों की तरफ था, ठीक है, कि आपका Mangalsutra भी मुस्लिमों को दे दिया जाएगा अगर Congress पावर में आती है। तो ये चीज है। उसके बाद क्योंकि वेल्थ डिस्ट्रीब्यूशन की बात हो रही थी, ठीक है, और एक चीज बताओ तो ये एकदम मेरे सामने खुला भी हुआ है, इसीलिए मैं ये आर्टिकल आपके सामने बता भी रहा हूं। तो यहाँ पे बताया कि मैं अपने देशवासियों को बताना चाहता हूं कि Congress और जो इंडिया अलायंस है उनकी जो नज़र है वो आपकी अर्निंग्स पे है, आपकी प्रॉपर्टी पे है। शहजादा ऑफ Congress कथित राहुल गांधी वो कहते हैं कि अगर सरकार पावर में आ गई तो वो इन्वेस्टिगेट करेंगे कि कौन कितना कमा रहा है और उसके बाद किसके पास कितना सोना है, हमारी माताओं और बहनों के पास कितना सोना है, जिसको स्त्री धन बोला जाता है, जो कि बहुत ही सेक्रेड है, जो कानून है उसको प्रोटेक्ट करता है। अब ये लोग की आंखें आपके Mangalsutra पे भी हैं, ठीक है ना, तो ये आपका Mangalsutra भी छीन लेंगे और दे देंगे, you know आप समझ ही सकते हैं। तो ये चीज बोली है। अगर आपका कोई एंसेस्ट्रल होम है विलेज में, गांव में, या अगर आप जो है कोई स्मॉल फ्लैट आपने परचेस किया है अपने बच्चों के लिए, अपने उनके फ्यूचर के लिए, तो वो भी आपसे ले लिया जाएगा। ये माओवादी थिंकिंग है। अब आपको पता है चाइना में माओ जेडोंग ने यही किया था, जैसे ही कम्युनिस्ट रेवोल्यूशन आया उन्होंने अमीरों से छीन लिया और गरीबों में बांट दिया। अब इसमें बहुत खून खराबा हुआ था, गलियों में खून बह रहा था। तो Congress और इंडिया अलायंस जो है वो इस तरीके की पॉलिसी को इंप्लीमेंट करना चाहती है, ठीक है ना। ये यहां पे PM Modi ने बोला है। अब इसके बाद पलटवार हुआ है। पलटवार करते हुए यहां पे सबसे पहले तो मल्लिकार्जुन खड़गे ने बोला है कि मोदी जी का आप हमको अपॉइंटमेंट दे दीजिए, क्योंकि हम आपको एजुकेट करना चाहते हैं कि हमारा मैनिफेस्टो एक्चुअल में कहता क्या है। आप गलत तरीके से लोगों को भड़का रहे हैं, ये सही नहीं है, ठीक है ना। पी चिदम्बरम ने बोला है कि भाई सबसे पहली जो जिन्होंने मैनिफेस्टो के जो चेयरमैन है उन्होंने बोला है कि भाई सबसे पहले तो जो एक हर एक सेंटेंस है, ठीक है, वो गलत है नरेंद्र मोदी का। तो सबसे पहले तो मैं ये बताना चाहता हूं कि कब Congress ने यह बोला कि हम लोगों से उनका सोना छीनेंगे, उनकी जमीन छीनेंगे और लोगों को बांट देंगे, मतलब गरीबों को बांट देंगे। कब Congress ने यह कहा कि एक सर्वे कंडक्ट किया जाएगा कि इंडिविजुअल की प्रॉपर्टी है, कितनी उसके पास प्रॉपर्टी है, ठीक है, और ट्राइबल फैमिलीज को वो दे दिया जाएगा। तीसरा पॉइंट, कब Congress ने यह कहा कि जो कैश है सरकारी इंप्लॉय का वो डिस्ट्रीब्यूट किया जाएगा। तो ये अब पीएम मनमोहन सिंह की यहां पे नरेंद्र मोदी ने बात की थी, तो पी चिदम्बरम कहते हैं कि 2006 में पीएम जो हमारे मनमोहन सिंह थे उन्होंने ये बोला था जो पहला हक है रिसोर्सेज का वो एससी, एसटी और ओबीसी कम्युनिटी का है, ठीक है ना, क्योंकि 50% से ज्यादा पॉपुलेशन उनकी है। तो ये बात है। तो अब बड़ी बात कि Congress का न्याय पत्र कहता क्या है, मैनिफेस्टो में लिखा क्या है। तो Congress का मैनिफेस्टो कोई स्पेसिफिक मेंशन नहीं करता। तो वही बात है ना कि अब स्पेसिफिक मेंशन किया नहीं, wealth redistribution की यहां पे बात लिखी हुई है। अब यहां पे बोला है कि पार्टी जो है, जो इनइक्वालिटी बढ़ती जा रही है wealth और इनकम, wealth और इनकम में बहुत ज्यादा इनइक्वालिटी बढ़ रही है। मैंने बताया था कि भारत की जो मैक्सिमम wealth है वो 10% लोगों के पास ही है, वो मैंने लेक्चर भी लिया था। भारत अमीर होता जा रहा है बट एक्चुअल में वो गरीब है। तो पॉलिसी में चेंज किया जाएगा। तो पहला चैप्टर जो है मैनिफेस्टो का इक्विटी, वो बताता है कास्ट डिस्क्रिमिनेशन की, कि, की एक रियलिटी है। और ओबीसी एसटी, ओबीसी एससी और एसटी 70% भारत की पॉपुलेशन है, ठीक है। तो हमको उस हिसाब से इनको देखना पड़ेगा। लेकिन अगर हम एसेट्स की बात करें, बिजनेसमैन की बात करें, तो इनका परसेंटेज बहुत ही ज्यादा कम है। तो हम एक नेशन वाइड सोशियो इकोनॉमिक और कास्ट सेंसस करवाएंगे ताकि एक तस्वीर साफ हो सके, ठीक है, ये बोला गया है। एक अब अगर मैनिफेस्टो की बात करें या फिर माइनॉरिटीज की बात करें तो बोला है कि जो इकोनॉमिक एम्पावरमेंट है जो माइनॉरिटीज का, वो बहुत ही ज्यादा जरूरी है भारत के लिए, ताकि हम डेवलप्ड नेशन की तरफ जा सके, ताकि हर एक इंसान अपना फुल पोटेंशियल और प्रोमिसेस जो है वो डिलीवर कर सके। तो हम यही इंश्योर करना चाहेंगे कि जो माइनॉरिटीज हैं उनको फेयर शेयर ऑफ अपॉर्चुनिटीज मिले, ये Congress के मैनिफेस्टो में लिखा है। अब बड़ी बात यह है कि अगर ऐसा है तो पीएम जो हैं उन्होंने राहुल गांधी को ये सारी बातें क्यों बोली? अब देखिए, राहुल कई बार ये बताते हैं, राहुल कई बार कास्ट सेंसस की बात करते रहते हैं। राहुल गांधी जो है वो हैदराबाद में उन्होंने कहा कि हम कास्ट सेंसस करवाएंगे, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। बिहार में कास्ट सेंसस हुआ और उसमें हमने देखा कि कितने लोग जो है वो गरीब हैं, उनको उनका फेयर शेयर नहीं मिल रहा है। हम हैदराबाद में ही करवाएंगे, हम पूरे देश में कास्ट सेंसस करवाएंगे। तो इसीलिए हम दो हिस्टोरिक स्टेप उन्होंने बात की थी कि वही कि इकोनॉमिक मैपिंग की जाएगी, कास्ट काउंट पे इकोनॉमिक मैपिंग की जाएगी, जो कि फिर देखिए अगर ये होगा तो रिजर्वेशन, क्योंकि अभी तो 50% से आप इंदिरा साहनी केस 50% से आप ऊपर जा नहीं सकते रिजर्वेशन में। हालांकि कुछ राज्यों में इसका हनन हुआ है, है ना भाई। जो अपने हरियाणा में जो जाट आंदोलन हुआ था, मतलब वो तो बहुत ही खतरनाक था, हिंसक था। महाराष्ट्र में भी हमने देखा महाराष्ट्र रिजर्वेशन का केस चल रहा है, ठीक है, बट 50% से रिजर्वेशन जो है वो जा नहीं सकता। भारत जोड़ो न्याय यात्रा में राहुल ने, राहुल गांधी ने बोला था कि फाइनेंशियल इकोनॉमिक सर्वे करवाए जाएंगे ताकि एक हमको पिक्चर दिख जाए कि कौन कितना अमीर है, कौन कितना गरीब है। तो ये राहुल गांधी समय समय पर बोलते रहते हैं और यही इसी पॉइंट को पकड़ के PM Modi ने ये यहां पे ये बोला है। तो अब ये दोस्तों तर्क और वितर्क है, आपको क्या लगता है आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा, ठीक है। पॉलिटिक्स है दोस्तों, अब पॉलिटिक्स में यही होगा, इलेक्शन है, हर हाल में आपको इलेक्शन जीतना है, दिस इज कंपटीशन, आप समझ लीजिए। तो छोटी से छोटी बात को चाहे Congress हो चाहे बीजेपी हो, वो बख्शेंगे नहीं, ठीक है। तो PM Modi का ये कहना था। आपका क्या मानना है आप मुझे जरूर कमेंट बॉक्स में बताएगा, आपके कमेंट्स का इंतजार रहेगा। नफरत फैलाओगे कमेंट बॉक्स में तो कमेंट बॉक्स ऑफ कर दूंगा। दो तीन वीडियो के मैंने किए थे तो बच्चे कह रहे थे तो भाई अगर तुम फालतू बातें बोलोगे, ठीक है, एक दूसरों को गाली दोगे तो वो फिर नहीं चलेगा, तो कमेंट बॉक्स फिर तुरंत ऑफ हो जाएगा। तो इसीलिए मैं बता रहा हूं, खुश रहिए, पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri signing off.